एरो आवी एरो आवी आओ आओ सुनो कहानी सुनो कहानी जहां है डर्पोक राजा पहादर रानी और उड़ती मचली और तैरती शेर नी आओ आओ सुनो कहानी सुनो कहानी एक बार बिल्लियों ने चूहों को अपने यहां दावत पर बुलाया आपको क्या लगता है कि वहां क्या हुआ होगा? चलिए सुनते है कहानी बिल्लियों की दावत ओरिजिनल स्टॉरी बाई सौरा राइटर्स ग्रूप हिंदी में अनुवात राजेश खर चितरांकन कुशा कुमार बरिक, प्रकाशन प्रथम बुक्स, अभिवाचन असावरी दोशी और एसी बहुत सारी कहानिया आर्टिकल सुनने के लिए हमारी वेबसाइट पर जरूर आईएगा www.books.speak.com चलते हैं बिल्ली के यहां दूर एक गाउं में कुछ मोटी बिल्लिया रहती थी उसी गाउं में कुछ चुहे भी रहते थे आपको क्या लगता है कि वे आपस में दोस्त थे? एक दिन मोटी बिल्लियों ने दावत करने की सोची उन्होंने हलवाई को बुलाया उसने बड़ी सी आग जलाई और भात, पीठा और कई पकवान बनाए बड़े बड़े देगों में से अच्छी खुश्बू सब जगा फैल गई सब के मूँ में पानी आ गया अब मोटी बिल्लियों ने चुहों को भी दावत में बुलाया चुहे तो खुश्बूए सूंगी रहे थे इसलिए वे बड़े खुश हुए उन्होंने अपने मुखिया से दावत में जाने की अनुमती मांगी उनके होशियार मुखिया ने कहा तुम जा सकते हो पर याद रखना कि बिल्लिया हमारी दुश्मन है उनके आसपा सावधान रहना किसी को चोट नहीं आनी चाहिए पहले वहाँ अपने नीचे एक बिल खोद लेना अगर कुछ गड़बड हो तो उस राह से भाग निकलना चुहे दावत में गए उन्होंने इधर उधर देखा और थोड़ा पीठा खाया चुपचाप से अपने नीचे बिल भी बनाते रहे संगीत बज रहा था और बिल्ली और चुहे मिलकर नाच रहे थे धम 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 बजा धोल और पीपी पीपी बजी तूरी नाचो गाओ पकड़ो खाओ मोटी बिल्लियों ने गाया चुहों को इसका मतलब पता था नाचो गाओ भाग जाओ उनका जवाब था गाते गाते वो अपने बिलो के रास्ते से भाग निकले मोटी बिल्लियों को हार माननी पड़ी भूखी और परेशान वे चली गई क्योंकि बिना स्वादिष्ट चुहों के भला दावत कैसी ये कहानी सौरा लेखकों के समुह द्वारा लिखी गई जिसमें एबेन जबार प्रदीन गमांगो और सुरुनिबास गमांगो शामिल थे नवबाल शिक्षण में अनुभव प्राप्त ये सभी नियमित रूप से बच्चों के साथ काम करते है सौरा भित्तिचित्र शैली को आधार मान के कुशा कुमार बारिक ने इसका चितरांगन किया है ये प्राचीन सौरा भाषा ओडिशा के गंजाम, गजपती और राइगड़ा जिलों में तीन लाख से अधिक लोगों की भाषा है सौरा भित्तिचित्रों ने देश भर के कलाप्रेमियों का ध्यान आकरशित किया है कहानी खत्तम मुझे और एक सुनिये उसके बाद और एक अच्छा अच्छा आपको भी सुननी है नो और कहानिया तो चलो मेरे साथ www.bookstatspeak.com पर एरो आउई, एरो आउई